गूड इवनिंग चैनल आज बनने वाली है मस्रूम और यह ब्रोकली की सब्जी तो यह मसाला मैंने मस्मिक्सी पर बीसकी नहीं बनाना है मुझे इसलिए मैं इसको खड़ी प्याज लिए हूँ और यह मस्रूम आधा कि लो और यह है ब्रोकली जिसमेने थोड़ा समत अब गर के बाल कर लिये हैं है और लाष्न और अद्रख भी और आभी सब अडल के दिखाति हूँ कहाई के डालना है पहले डालना हैं हमको इसमें प्याजर और तेल हमारा गरम हो चुका थेल मैंने मस्टर्ड ऐल लिया ऑल तो पहले इसमें प्याज डाले तो प्याज हल्का ब्राउन हो चुका है अब इसमें डालेंगे यह कुटी हुई अद्रक और लैसुन मिल्ची का पेस्ट और धनिया पत्ति धनिया पत्ति यह देशे वाली कटने के बाद भी ऐसे खुसबू आ रही है जिसें वो गाओं में हों तो यह अध्रक लैसुन का जो कच्छा पन है वह थो निकलिए बहुत ज्यादा लाल नीजाना है तो फिर अध्रक लैसुन जो कूटके हम डाले इसका फ्लेवर आएगा ही नहीं तो इसे पांस लाल लाल टमाटर में डाल लाल से ल्जाना हो चुटी हो चुकी है कपका हम बंद कर दिये हैं तो प्याज द्रक लेस्टन को क्या तो कलर आ गया है देखिए ना अच्छा लग रहा है और आप हम इसे डाल देंगे इसमें यह भर कि टमाटर टमाटर ना जादा डालेंगे इसमें तो बनाएगा इसलिए खोड़ा सा इसलिए लिए और तो में बड़े बड़े जरूरी है क्योंकि इनको यह गलने में पूरी हर्प तमाटर भी करता है आज सॉरी नमक की करता है तो नमक डाल के हम इसे चला के और रोशे पीजमेंट लेकि इसमें बच्छा इसे धर देंगे तो तमाटर अपना जलते रहेगा प्तक पूपसे हम यह डाल देंगे और हल्डी डालने के बाद इसमें वन टी स्पूण यहाफ टी स्पूण आंप तोड़े अगर आपको खटा पसंद है तो वरना आप इसके भी करते हैं टमाटर तो गल चुके हैं अब इसमें डाल देंगे वन टी स्पून कास्मीरी लाल मिच और अब इसमें डालेंगे वन प्रेस्पून एवरेस्ट का मीट मचला फिर इसे चला के इसमें डालेंगे हम कुटी हुई काली मेर्च और डोड़ा है जो इसे भी डालके हम बस 30 सेगेंट चलाएंगे अब इसमें हम एट करेंगे थोड़ी से ताजी वाली मीठी वाली दही डही एट करने के बार दही तो का बाहर भी निखल जा चुकी है डही करने के बार इसमने 200 अधिम में तक लगा तार मिडियम फ्रेम पर चलाते रहेंगे ताकि दही हमारी फट ना जाए और फट ना जाए चलाते रहना है चलाने के बाद हम दिखाते हैं अब यह मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है मश्रूम में मश्रूम को इसमें डालने के लिए तो मश्रूम डालके में साथी डाल देंगे हमें ब्रॉकली पीली गोबी लाल गोबी काली गोबी आया वायट जिपना मिचल अधे तो हथी ब्लब काली के ना रेड़ और ग्रीन वैसे इंतसार है इसका रेड गोबी साथ कभी कोई बना दे कोई अंहें बना जाए तो यह जाए इसके मसाले में डालके हमको इसमें 3-4 मिनुन तब यसे हिए मेडिया प्लें पे घुन लेना है फिर ढाला एंगे घुणा अब कुटा हुआ थ्जीरा और दाला देंगे पाणी कोफी और मस्रूम मसाले में तले तो पाने डाल दिया थोड़ा सा बुना हुआ जीरा डाल के पस इसमें एक सिमनद चला के एक मिट नहीं बस चला के और सिरे पाने डाल देना है और आप सूखी भी बनाना चाहें तो देखिए बहुत बहुत ही सुन्दर ये रोकली और मस्रूंग के सूखी सब्जी बन चुकी है अब शोकी मुझे नहीं बनानी है क्या ब्रेवी वाली तो मैं भी है तो दोड़ा सा पानी बहुत त्दाट पाइड्टा था नहीं थोड़ा सब्सक्राइब करके से दीमी आज में 10 मिन तक 10-5 मिन तक 5-7 मिन तक पगने दीजिए जितना आपको लगए कि पग गया है क्योंकि मस्रूम भी तली हुई है और ब्रोकली भी हलका से वायल होके मैंने फ्राइब कर लिया था तो इसे ज्यादा मसाले में भी मैंने 5 मिन तर्फे भून लिया है तो ज्यादा जोट नहीं है वेशे नहीं पकाने की पासा उन से साथ में तक अब इसे अब पाई डाल के छोड़ देजिए तो हम इसमें एर करेंगी थोड़ा सा पानी पानी मैंने गुन गुन लिया है कि तो देखिए सब्जी बिल्कुल पक चुकी है तेल भी हमारा ऊपर आ चुका ही सब्जी एकदम मस्त पकी है है कब लग रहा है रोपी जानी और कब मैं यह खाना खाल तो हम इसमें डालेंगे सद्धा और भक्ति के अंसार यह जितनी आपको सद्धा उतनी जाल सकते हैं सद् depths मुझे लगता है 29 को धन्हां पति पसंद होती है तो नहीं पसंद होती है मुझे जरूर मिलना है जनीदमने है तो यह सब्जी बनके रेडी हो चुकी है और रेडी हो ettie करने में के लिए भी रेडी हो चुकी है ये मेरी मश्रूम और ब्रोकली की सब्जी रेडी है तो प्लीज आप को अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करिएगा नए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइक ओन जरूर दबा देजेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे तब इसके तो कुछ आपका डेक्स लगता नहीं है तो बटन है दबा दिया करो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे तब तक लिए फ्रेंज बाए बाए अगर सब जी खानी है तो आ जाईए मैं रोटी चेकने वाली हूं और सब खाते जाईए बाए बाए फ्रेंज